नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं टाटा आईपीएल 2023 का सेवेंथ मैच प्रेडिक्शन, जो खेला जाने वाला है दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात टाइटंस के बीच में फोर्थ अप्रैल सात बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली पर। आप देख लेते हैं pitch report. Arun Jaitley stadium पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली न्यूट्रल विकेट रहता है, लेकिन स्लाइटली एडवांटेज स्पिनर को रहता है। यहाँ पर जो पिच है ना, टिपिकली थोड़ा स्लो नेचर की रहता है, लेकिन पहला मैच है ये आईपीएल का इस वेन्यू के ऊपर फ्रेश विकेट रहने वाला है। सब सपाट पिच तो आपको नहीं देखने को मिलेगा, जैसे पिछले दो मैच में आपको देखने को मिला पूरा सपाट पिच था, लेकिन इस स्टेडियम पर आपको सपाट पिच नहीं देखने को मिलेगा। मतलब अच्छा खासा रन देखने को मिलेगा, लेकिन स्पिनर को at the middle of the phase और सेकेंड इनिंग्स में मदद मिल सकता है। इसलिए इंपॉर्टेंट स्पिनर के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो और बैट्समैन को टीम में पिक करना मत भूलिएगा। यहाँ पर अभी तक सेवन टी ट्वेंटी मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने तीन और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने चार मैच ऑन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो 164, हाईएस्ट स्कोर इंडिया की है 211 और श्रीलंका की लोएस्ट स्कोर है 120। आप स्कोरिंग पैटर्न देख सकते हो, 150 बिलो 3 टाइम्स, 150 टू 169 1 टाइम्स, 170 टू 189 1 टाइम्स और अबव 190 दो बार रन जा चुका है। मतलब यहाँ पर आपको एक डिसेंट स्कोर देखने को मिल जाएगा। 170 प्लस आपको इजीली रन देखने को मिल जाएगा पहले इनिंग्स में। ये डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। रिसेंटली कुछ मैच का रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर अभी आप देख लेते हैं। इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में एक मैच खेला गया था, जिसमें से इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए 211 किया था, साउथ अफ्रीका ने 211 रन चेज कर दिया था। मतलब आप समझ सकते हो किस टाइप का यहाँ पर विकेट है, किस टाइप का रन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिर से आरआर और एसआरएच के बीच में एक मैच खेला गया था आईपीएल में। राजस्थान ने पहले बैटिंग करते हुए 220 मार दिया, सनराइजर ने वो रन चेज नहीं कर पाया, लेकिन तब भी 168 रन किया था। सीएसके और एमआई के बीच में एक मैच खेला गया था, सीएसके ने 218 किया था, एमआई ने वो रन चेज कर दिया था। आरआर के और एमआई के बीच में एक मैच खेला गया था, वो रन भी हाई स्कोरिंग हुआ। मतलब आईपीएल में जो मैच हुआ ना, आपको हाई स्कोरिंग देखने को मिल जाएगा। मोरल ऑफ the story यही हुआ, 170 प्लस आपको ईजीली देखने को मिल जाएगा। और स्पिनर और पेसर का रेशियो देख सकते हो, पेसर को ज़्यादा ही विकेट मिला, लेकिन स्पिनर भी कुछ पीछे नहीं है, इसीलिए मैं आपको पहले ही बोला था इंपॉर्टेंट स्पिनर को आप ज़रूर टीम में पिक कर सकते हो। अब हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लीजिए, डीसी और जीटी के बीच में अभी तक एक ही मैच खेला जा चुका है, जिसमें से शुभमन गिल ने 84 किया था, हार्दिक ने 31 रन के साथ एक विकेट, मिलर का नाम आपको देखने को मिल जाएगा, मोहम्मद शमी ने दो विकेट चटका था, राशिद खान ने एक विकेट चटका था। और डीसी की तरफ से रोमन पॉवेल ने 20 रन, ललित यादव ने 25, मुस्ताफिजुर ने 3 विकेट, खालिद अहमद ने 2 विकेट और कुलदीप यादव ने एक विकेट चटकाया था। आप देख लेते हैं डीसी की possible playing eleven with recent form. Warner के साथ आपको पृथ्वी शॉ को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। वार्नर का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, लेकिन पिछले मैच में 56 किया था और उससे पिछले मैच में भी 36 रन किया था। वार्नर एक इंपॉर्टेंट चॉइस रहता है हमेशा, आप सभी लोग जानते हो आईपीएल में हमेशा मतलब डिसेंट स्कोर करता है वार्नर। पृथ्वी शॉ थोड़ा हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, पिछले मैच में 12 रन पर आउट हो गया था, लेकिन जब खेलता है बहुत अच्छा खेल लेता है, पावर प्ले में अच्छा हिटिंग कर लेता है, थोड़ा उठा उठा के मारता है, पावर प्ले का एडवांटेज मिलता है इसको। नंबर तीन पर आपको मार्श को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में मिचेल मार्श ने गोल्डन डक पर आउट हो गया था, लेकिन मार्श अक्सर डक पर आउट नहीं होता है। हालांकि उससे पिछले मैच में भी मिचेल मार्श ने डक पर आउट हो गया था, लेकिन ठीक ठाक स्कोरिंग किया है। और इंडिया ऑस्ट्रेलिया ओडीआई सीरीज़ में भी आपने देखा था मिचेल मार्श ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया था। राइले रूसो का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में स्कोरिंग किया। सरफराज खान का रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, रोमन पावेल का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, जो ज़रूरत पड़ने में थोड़ा बॉलिंग भी डाल सकते हैं, लेकिन बॉलिंग से इस मैच में उतना उम्मीद नहीं है। अक्षर पटेल का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है। कुलदीप यादव ने पिछले मैच में एक विकेट चटका दिया था, उससे कुछ पिछले मैच का रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो। सकारिया ने पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था। मैं आपको पिछले मैच में बोला था सकारिया इंफोटेक होने वाला है जब डीसी की टीम पहले बॉलिंग करे। आज भी मैं आपको बोल रहा हूँ जब डीसी की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में सकारिया और खालिल अहमद बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। पिछले मैच में भी डीसी ने पहले बॉलिंग किया था और साकारिया और खालिल ने दो दो करके विकेट चटका दिया था। मुकेश कुमार का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, पिछले कुछ मैच से विकेट लेस जा रहा है और पिछले मैच में भी विकेट लेस गया था। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो खालिद अहमद के साथ चेतन सकरिया और मुकेश कुमार को देखने को मिल जाएगा। डेथ में खालिद अहमद और चेतन सकरिया आ सकता है। बेंच पर कुछ प्लेयर है, आप चाहो तो उसका भी रिकॉर्ड देख सकते हो। ललित यादव इम्पैक्ट प्लेयर के थ्रू आ सकता है। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, आप चाहो तो देख सकते हो। मुनीष पांड्या अगर खेलते हैं तो इसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, टीम में ज़रूर पिक कर सकते हो। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, आप चाहो तो देख सकते हो। आप देख लेते हैं गुजरात की possible playing eleven with recent form. Shubman Gill के साथ रिद्धिमान शाह को ओपनिंग करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा।
गिल का ये रिसेंट फॉर्म है, काफ़ी शानदार फॉर्म है, दो शतक भी है। रिद्धिमान शाह, मैं आपको बार बार बोल रहा था, रिद्धिमान शाह पावर प्ले में ठीक ठाक खेल लेता है और पिछले मैच में 25 रन किया था, लेकिन बहुत ही अच्छा स्ट्राइक रेट के साथ। और विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको पॉइंट देने वाला है, क्योंकि रिद्धिमान शाह बहुत ही अच्छा विकेट कीपर है। जो स्टम्पिंग नहीं होता है ना, मतलब बहुत ही टफ होता है, वो स्टम्पिंग भी कर लेता है और बहुत ही अच्छा कैच फैच लपक लेता है। इसलिए आपको विकेट कीपर सेक्शन से मतलब ट्वेंटी पॉइंट तो देने ही वाला है। मैथ्यू वेड का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, हार्दिक पांड्या का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन हार्दिक पांड्या से आप उम्मीद मत छोड़िए, ये कभी भी आपको बड़ा स्कोर करके दे सकता है और विकेट चटका के भी दे सकता है। विजय शंकर का रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, पिछले मैच में ट्वेंटी सेवन रन किया था, लेकिन बॉलिंग नहीं डाला और आईपीएल में अक्सर ये बॉलिंग नहीं डालता है। बैटिंग से आपको ट्वेंटी या थर्टी रन करके दे सकता है। राहुल तेवाटिया का फॉर्म काफ़ी शानदार है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है, लेकिन बॉलिंग से उतना भी उम्मीद नहीं है। बैटिंग से आपको ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव रन करके दे सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा, क्योंकि इसके पास अच्छा खासा हिटिंग एबिलिटी है। नंबर सात पर आपको राशिद खान को देखने को मिल जाएगा, ये भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है। राशिद खान का बैटिंग के बारे में मैं आपको पिछले मैच में भी बोला था, बॉलिंग के बारे में फिलहाल बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। राशिद खान का बॉलिंग के बारे में आप सभी लोग जानते हो। मोहम्मद शमी का रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था और इसका रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है। अल्जारी जोसेफ का रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी शानदार फॉर्म है, पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था। जॉस लिटिल का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, इसका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम था, हालांकि एक विकेट चटका था, लेकिन मैं इसको पिक किया था, आपको शायद याद होगा। यश दयाल रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर डाला था, लेकिन इसको मतलब दो तीन ओवर करना चाहिए था, वो भी पावर प्ले के अंदर, लेकिन हार्दिक पांड्या ने इसको बॉलिंग ही नहीं देता है पावर प्ले में। पता नहीं हार्दिक पांड्या कुछ अजीब तरीके से कैप्टनसी करता है। ओपनिंग बॉलर की बात करें, मोहम्मद शमी के साथ हार्दिक पांड्या और जॉस लिटिल को आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन यश दयाल को बॉलिंग करना चाहिए क्योंकि लेफ्ट आर्म स्विंगर बॉलर है, अच्छा खासा स्विंग कर लेते हैं पावर प्ले के अंदर। हार्दिक पांड्या इसको बॉलिंग नहीं देता है पावर प्ले में। देखते हैं इस मैच में शायद यश दयाल को पावर प्ले में बॉलिंग करने का मौका मिल सकता है। डेथ में मोहम्मद शमी, लिटिल और अल्जारी जोसेफ आ सकता है। बेंच पर कुछ प्लेयर है, आप उसका भी रिकॉर्ड देख सकते हो। मनोहर का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, टीम में ज़रूर पिक करना अगर ये खेलते हैं तो, खास करके ग्रैंड लीग में। इसी तरीके से और कुछ प्लेयर का भी रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो। ओडेन स्मिथ का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, अगर ये खेलते हैं तो ये भी एक मास्टर पिक होने वाला है।
अब प्लेयर बैटल देख लीजिए। जो लोग स्मॉल लीग खेलते हैं वो लोग प्लेयर बैटल मत देखिए क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे, लेकिन प्लेयर बैटल में आपको एक नाम कॉमन देखने को मिल जाएगा, मतलब बार बार देखने को मिल जाएगा। राशिद खान का नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। राशिद खान यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी राशिद खान, यहाँ पर भी राशिद खान, यहाँ पर भी राशिद खान। राशिद खान का नाम बार बार आपको देखने को मिल जाएगा, इसलिए राशिद खान इस मैच में बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर बैटल भी है, आप चाहो तो देख सकते हो और स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप देख लेते हैं टुडे की फैक्टर। अल्जारी जोसेफ ने पिछले दो इनिंग्स में सात विकेट चटका दिया। पिछले दो इनिंग्स में अल्जारी जोसेफ ने सात विकेट चटका दिया। आप समझ सकते हो अल्जारी जोसेफ का फॉर्म काफ़ी शानदार है, टीम में ज़रूर पिक करना, मास्टर पिक होने वाला है आपके लिए। शुभमन गिल अगेंस्ट डीसी दस मैच में 352 run, 84 highest. Shubman Gill master pick होने वाला है। राइले रोसो को राशिद खान ने 44 बॉल के अंदर चार बार आउट कर चुका है, इसलिए राशिद खान बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको रिद्धिमान शाह को देखने को मिल जाएगा, ये मास्टर पिक होने वाला है। अगर मैथ्यू वेड खेलते हैं तो इसको भी आप पिक कर सकते हो, खास करके गुजरात की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में। डीसी की तरफ से सरफराज खान को आपको विकेट कीपिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। आप चाहो तो सरफराज को पिक कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में ये उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से डेविड वार्नर मास्टर पिक होने वाला है, शुभमन गिल मास्टर पिक होने वाला है। आप चाहो तो पृथ्वी शॉ को पिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बोला था ये थोड़ा हिट और मिस टाइप का प्लेयर है। आप चाहो तो पृथ्वी शॉ के जगह रोसो को भी पिक कर सकते हो। फिलहाल पृथ्वी शॉ और रोसो ये दोनों आपका चॉइस है। फिलहाल मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप रोसो के साथ जा सकते हो। पृथ्वी शॉ भी ठीक ठाक है, अब मैं आपको बोला था ये पावर प्ले में अक्सर ठीक ठाक खेल लेता है, लेकिन जीटी का बॉलिंग अटैक काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए मुझे लगता है पृथ्वी शॉ जल्दी जाने वाला है आज। ऑलराउंडर सेक्शन से हार्दिक पांड्या, मार्श, हालांकि पिछले मैच में जीरो पर आउट हो गया था, लेकिन मार्श अक्सर जीरो पर आउट नहीं होता है, डिसेंट स्कोर करके देता है। और अक्षर पटेल ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ग्रैंड लीग में राहुल तेवाटिया को ज़रूर पिक करना। बॉलिंग सेक्शन से राशिद खान मास्टर पिक होने वाला है, मोहम्मद शमी मास्टर पिक होने वाला है और अल्जारी जोसेफ ये भी मास्टर पिक होने वाला है। अगर डीसी की टीम सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप कुलदीप यादव को पिक कर सकते हो। अगर डीसी की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप खालिल अहमद और चेतन साकरिया में से किसी एक को पिक कर सकते हो। फिलहाल आप लिटिल को भी पिक कर सकते हो जब जीटी की टीम पहले बॉलिंग करे। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, अगर डीसी की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप चेतन सकरिया और खालिल अहमद में से किसी एक को पिक करना। अगर डीसी की टीम सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप कुलदीप यादव को पिक कर सकते हो। अगर जीटी की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप लिटिल को पिक कर सकते हो। समझ में आ गया?
आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो Hardik Pandya captain vice captain की एक परफेक्ट मटेरियल होने वाला है। आप मिचेल मार्श को कर सकते हो, हालांकि पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन मार्श से आप उम्मीद मत छोड़िए। शुभमन गिल बहुत ही अच्छा फॉर्म में है और इस टीम के खिलाफ काफ़ी शानदार रिकॉर्ड है, इसलिए शुभमन गिल मास्टर पिक होने वाला है और कैप्टन वाइस कैप्टन की भी एक परफेक्ट दावेदार होने वाला है। गुजरात की टीम अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप राशिद को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। गुजरात की टीम अगर पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप जोसेफ को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।